नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं आपका दोस्त डॉ.हेमंत वर्मा। दोस्तों, मेरे सभी सब्सक्राइबरों को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने मुझे मेरे जन्मदिन पर शुभकामनाएं दी। आप लोगों का प्यार यूं ही मेरे साथ सदा बना रहे, ऐसी मैं अपेक्षा करता हूं। दोस्तों, आप सभी ने सोशल मीडिया के माध्यम से, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो या फिर हो व्हाट्सएप, इसके माध्यम से आपने मुझे शुभकामनाएं दी हैं और मैं आप सभी का शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरे इस दिन को यादगार बनाया है। दोस्तों, जन्मदिन पर कोई ना कोई रिजोल्यूशंस हमने लेना चाहिए, तो मैंने भी एक रिजोल्यूशन लिया है और वो रिजोल्यूशन है अपने सब्सक्राइबर्स को अच्छे से अच्छी जानकारी देना। जी हाँ दोस्तों, इसी श्रृंखला में मैं लेके आया हूँ एक और वीडियो, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी इक्विपमेंट्स के एक्सेसरी के बारे में जो हमारे बो के साथ आती है और इसके बारे में कई लोगों के मन में सवाल होता है कि आखिरकार इसका यूज़ क्या है और ये किस तरीके से इस्तेमाल की जाती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Stabilizers की। तो चलिए देख लेते हैं स्टेबलाइजर क्या होते हैं। देखिए दोस्तों, स्टेबलाइजर ये एक तरीके की बाम्बू का बना हुआ एक गोल रॉड होता है। ये देख सकते हैं आप, ये स्टेबलाइजर एक सीधे बाम्बू का बना हुआ एक गोल शेप में रॉड है और इसका आगे का जो पार्ट है ये वजनदार होता है, यानी इसके अंदर में एक लोहे का पार्ट होता है या फिर जिसे हम नट या बोल्ट बोलते हैं वो होता है, और उसकी वजह से ये आगे का जो छोर है ये काफी वजनदार होता है। पीछे यहाँ पर इसके अंदर में एक बोल्ट लगा होता है जिसके अंदर स्क्रू डालकर इसे कसा जाता है। ये जो स्टेबलाइजर है आप ये देख सकते हैं, ये काम आता है इंडियन राउंड के बो में और एक वाइब्रेशन कम करने का टूल के रूप में इसे हम इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, अब इससे क्या फायदा होता है, तो उसके फायदे से पहले मैं बता दूंगा इसके पार्ट्स के बारे में। दोस्तों, ये हमारा रॉड आता है, इस रॉड के साथ में आते हैं ये दो छोटे-छोटे छोटे-छोटे रॉड जो इसके पार्ट हैं। इसे हम वी बार के रूप में देख सकते हैं, वी बार के रूप में समझ सकते हैं। और ये आता है एक पार्ट जो कि वी बार को एक्सटेंडर से जोड़ता है, और साथ ही आप देख सकते हैं इसमें जो ये नट लगे हुए हैं इनके अंदर में, इनके जो होल हैं इसके अंदर में जो नट है उसको अंदर में इस तरीके से कसा जाता है। मैंने कई बार देखा है कई जगह पर कोचेस भी अपने जो नए नए कोचेस बनते हैं, अपने जो नए आर्चर्स होते हैं उनको इसका वी बार का इंस्टॉलेशन नहीं पता होता है। इसलिए मेरे मन में भी ये सवाल आया कि क्यों ना उनको मैं ये बता सकूं कि वी बार को लगाना कैसे है। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि मैंने ये आपका पहला एक पार्ट एक्सटेंडर का पहला पार्ट मैंने यहाँ लगा दिया है और वो है वी बार का शॉर्ट बार। और ये देखिए एक तरीके का वी यहाँ पर ये बन गया है।
ये अच्छे तरीके से आपको कसना है और ये इसी अपाटस में कसा जाएगा। ये देखिए, ये वी बार बन गया है। ठीक है दोस्तों, अब बीच में ये जो छेद दिया हुआ है इसमें लगता है एक एक्सटेंडर। जी हाँ, ये एक्सटेंडर भी इसी का एक हिस्सा है और इस एक्सटेंडर को आप इस तरीके से इसके अंदर कस सकते हैं दोस्तों। और फिर ये जो रॉड है ये इस तरीके से आगे से आप इसे लगा लेंगे। तो देखिए, इसका मैं सीधा-सीधा इंस्टॉलेशन आपको हमारे इस बाम्बू के बो के हैंडल पे करके बता देता हूँ। आपको करना क्या है, इस तरीके से सबसे पहले इस जो आपके साथ जो स्टेबलाइजर आया है उस स्टेबलाइजर का ये जो रॉड आया है इसे आप इस तरीके से फिक्स कर लें। पहला स्टेप है, आप ये एक्सटेंडर के पार्ट को इंस्टॉल करें और इसे आसानी से आपको लगाते आएगा क्योंकि ये पूरी तरीके से टेस्टेड होता है। इन पे इनके एक नंबर डाले होते हैं और उन नंबर के हिसाब से उनके कोड होते हैं, उन कोड के हिसाब से ही आपको इसे लगाना है। तो देखिए, ये पहला एक्सटेंडर पार्ट जो है वो यहाँ पर लग चुका है। अब बारी आती है हमारे इस दूसरे पार्ट की। ये पार्ट को भी हम इसे इस तरीके से लगा लेंगे। इस तरीके से हम इसे लगाते चलेंगे। दोस्तों, आप लोग वीडियो देखते हैं और मुझे कमेंट करते हैं और मेरे व्हाट्सएप नंबर से भी आप लोग जुड़े हुए हैं। जो लोग नए हैं वो मेरे व्हाट्सएप नंबर से जुड़ जाएं। व्हाट्सएप नंबर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगा, आप उससे जुड़िए। archery से रिलेटेड जो भी कोई आपकी मैं मदद कर सकूंगा तो मैं सौभाग्यशाली समझूंगा। दोस्तों, अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसे इस तरीके से कस दिया है, आपको भी इसे कस देना है और ध्यान रहे ज़रूरत से ज़्यादा इसे कसना नहीं है, जिससे कि इसकी जो नट की जो अलाइनमेंट है वो ख़राब हो जाएगी और वो टूट सकता है। अब यहाँ पर इसे कसने के बाद में आप चाहें तो ये एक्सटेंडर जो लगे हुए हैं इन्हें आप फिट कर लीजिए। इन्हें हर बार जब भी आर्चर शूटिंग के लिए जाएगा और जब आर्चर अपने धनुष को चलाने के लिए परफेक्ट हो जाएगा तब इसका इस्तेमाल करके आप अपनी शूटिंग परफॉर्मेंस को और स्टेबलाइज कर सकते हैं। और स्टेबलाइज़र का जो मेन यूज़ है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको ये लगा के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से हमें ये स्टेबलाइज़र को फिक्स करना है। दोस्तों, अब बारी आ गई है इस एक्सटेंडर के ऊपर लगाने के लिए इस रॉड की। तो देखिए, ये रॉड जो है ये सीनियर बो का जो स्टेबलाइज़र बन के आया है, इसीलिए ये रॉड काफ़ी लंबी है। इसकी जो मेजरमेंट है वो भी मैं आपको बता दूंगा। जी हाँ, देखिए कितना अच्छे से ये अलाइंड होके आया है। और ये देखिए, मैं आपको इस तरीके से दिखाता हूँ कितना परफेक्ट ये जो हमारा वी बार के साथ में एक्सटेंशन रॉड के साथ में लगा हुआ स्टेबलाइज़र है और एकदम स्ट्रेट है।
अब इसका वर्किंग मैं आपको बता देता हूँ, इसका मैकेनिज्म बता देता हूँ। दोस्तों, जब हम arrow छोड़ते हैं, जब हम तीर चलाते हैं, उस समय पर एक बड़ा सा वाइब्रेशन होता है और वो वाइब्रेशन बो को अनस्टेबलाइज कर देता है। उस अनस्टेबलाइजेशन को स्टेबलाइज करने के लिए इस तरीके के अपाटस की यूज की जाती है। ये indian राउंड के लिए काफ़ी अच्छा है क्योंकि indian राउंड में एरोज बांस के बने होते हैं और वो अनस्टेबल होने के चांसेस उनके बहुत ज़्यादा होते हैं। इसीलिए एक परफेक्ट बो, अच्छी क्वालिटी का बो ही आपको हेल्प कर सकता है आपके परफॉर्मेंस को बढ़ाने में। तो जब भी कभी आप धनुष लेते हैं तो स्टेबलाइजर के साथ में लें, साथ ही साथ अच्छी कंपनी का या अच्छे डीलर से ही धनुष लें। आप चाहें तो हमसे भी मदद ले सकते हैं। और दोस्तों देखिए ये कितने अच्छे थे, अच्छे तरीके से ये फिनिश आपके सामने बन के आया है। तो अब हम बात करेंगे इसकी मेजरमेंट की। आप देखिए यहाँ पर ये जो चार इंच का एक्सटेंडर रॉड दिया हुआ है और लगभग तीन इंच की इसका वी बार का अलाइनमेंट करने के लिए ये एक पार्ट दिया गया है। आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो मैं आपको मेजर करके बताता हूँ, लगभग 11 इंच का ये दो वी बार एक्सटेंडर दिए हुए हैं। और साथ ही साथ ये जो रॉड है, ये रॉड पूरी आपकी है उनतीस इंच की, 29 इंचेस की ये रॉड है। दोस्तों इनके साइजेस अलग-अलग हो सकते हैं, सीनियर के लिए अलग साइज हो सकता है और जूनियर के लिए इससे थोड़ा कम हो सकता है। सब जूनियर के लिए और मिनी बो के लिए भी अलग-अलग प्रकार का स्टेबलाइजर हम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अब मैं आपको इसका एक और प्रकार बता दूंगा। ये देखिए, ये भी एक अलग तरीके का स्टेबलाइजर है, आप देख सकते हैं, इसकी फिनिशिंग भी आप देख सकते हैं। और देखिए मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ, आप देखिए कितना सुंदर तरीके से ये बना हुआ है। फिनिश तो है ही, साथ ही साथ इसके अंदर वेट है। जी हाँ दोस्तों, इस वेट की वजह से इसकी वैल्यू बढ़ जाती है। ये एक अच्छी क्वालिटी का स्टेबलाइजर है, आप देख सकते हैं दोस्तों। इसके जो बार्स हैं, साइड बार, वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। ये देखिए, मैं आपको दोनों दिखा देता हूँ। दोनों के साइज में फ़र्क है, एक है जूनियर के लिए तो एक है सब जूनियर के लिए दोस्तों। और ये है एक्सटेंशन के लिए जो रॉड आती हैं, ये सब वो रॉड्स हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी कि ये स्टेबलाइजर है और इसका क्या यूज़ है और इसे किस तरीके से लगाना है। अगर आपके मन में भी कई और सवाल हैं archery से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर मुझे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। बहुत सारे कॉल्स आते हैं, हर कॉल को मैं उठा नहीं सकता हूं, इसीलिए मुझे आप टेक्स्ट मैसेज करके व्हाट्सएप करें दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।